जोहार झारखंड, नमस्कार साथियों, आपका अपना YouTube channel Rama math masti में स्वागत है। इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे Jharkhand Excise Constable, जो JSSC के अंतर्गत आता है। Jharkhand Excise Constable का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे। आपको बताते चले कि Jharkhand Excise Constable में math का दस क्वेश्चन आता है, जो कि तीस नंबर का आता है। कितना का आता है? तीस नंबर का। एक क्वेश्चन तीन नंबर, और नेगेटिव मार्किंग करें तो एक गलत करोगे तो एक नंबर कट जाता है और एक सही करने पर तीन नंबर मिलता है। तो चलिए हम लोग ले चलते हैं आपको previous year question को सॉल्व करते हैं। क्या करते हैं? Previous year question को सॉल्व करते हैं, जो कि दो हज़ार एक से लेकर के दो हज़ार इक्कीस के बीच में आया हुआ है। तो चलिए ले चलते हैं आपको क्वेश्चन की। ये रहा आपका question number first. First question number देखिए कैसे घुमाता है एग्जामिनर, कैसे घुमाता है स्टूडेंट को। देखिए सोलह का वर्गमूल तथा चार का वर्ग का गुणनफल ज्ञात कीजिए। सोलह का वर्गमूल, सोलह का वर्गमूल क्या होता है? चार। सोलह का वर्गमूल तथा चार का वर्ग, चार का वर्ग कितना होगा? चार का वर्ग करेंगे तो सोलह आएगा। का गुणनफल ज्ञात कीजिए, का गुणनफल ज्ञात कीजिए, मतलब ये दोनों को क्या करने के लिए बोल रहा है? गुना करने के लिए। चार गुना सोलह बराबर चौंसठ, ये हो गया आपका आंसर चौंसठ। कुछ नहीं था, क्वेश्चन बहुत आसान था, लेकिन थोड़ा सा क्या कर दिया था, घुमा दिया था। बोल रहा था कि सोलह का वर्गमूल तथा चार का वर्ग, सोलह का वर्गमूल और चार का वर्ग करने पर, तो वर्गमूल निकालेंगे तो चार आएगा और चार का वर्ग करेंगे तो सोलह आएगा। दोनों का गुणनफल ज्ञात कीजिए, दोनों का गुणनफल करेंगे जो आया उसका चार गुना सोलह तो चौंसठ आएगा और चौंसठ आपका राइट ऑप्शन डी होगा। ठीक है, चलिए ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपका question number two. Question number two जो कि JSSC और एसएससी जीडी में बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। बहुत क्वेश्चन मस्त क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। ये ऑप्शन आपका दिया हुआ है, चलिए इसको हम लोग सोल्व करते हैं। बोल रहा है वर्ग और आयत का क्षेत्रफल आपस में बराबर है। क्या है? वर्ग और आयत का क्षेत्रफल आपस में बराबर है। आयत का क्षेत्रफल 25 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो वर्ग का परिमाप ज्ञात कीजिए। तो परिमाप क्या होगा, चलिए दिखाते हैं क्या होता है। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, लिख लेते हैं। वर्ग का क्षेत्रफल किसके बराबर है? आयत के क्षेत्रफल के बराबर। आयत के क्षेत्रफल के क्या है, बराबर है। ठीक है, बोल रहा है वर्ग और आयत का क्षेत्रफल आपस में बराबर है, लिख दिए। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, साइड का स्क्वायर। मान लो कि साइड ए है तो ए का स्क्वायर इक्वल टू आयत का क्षेत्रफल 25 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है, हो गया। ए स्क्वायर है तो इधर पाँच का स्क्वायर लिखेंगे, स्क्वायर से स्क्वायर गया, ए का वैल्यू कितना आ गया, पाँच सेंटीमीटर। ये क्या हो गया आपका, वर्ग का भुजा आ गया। अब वर्ग का भुजा आ गया तो वर्ग का परिमाप क्या होता है, वर्ग का परिमाप, वर्ग का परिमाप क्या होता है, वर्ग का परिमाप four into side, four side कितना आया, साइड आया फोर इंटू साइड तो फोर, तो साइड कितना आया फाइव, यानी कि बीस सेंटीमीटर आपका वर्ग का परिमाप होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। चलिए आपको ले चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और दिखाते हैं क्वेश्चन का question number three. Question number three ये भी, ये भी पूछा हुआ है JSSC. JSSC में ये पूछा हुआ है, तीन बार पूछा हुआ है, एसएससी में भी पूछा हुआ है और railway, railway में भी ये पूछा हुआ है। JSSC में ये तीन से चार बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन बहुत अच्छा है और ये एसएससी में बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। बोल रहा है एक त्रिभुज के तीनों कोणों के अनुपात क्रमशः, एक त्रिभुज है जिसके तीनों कोणों के अनुपात क्रमशः तीन अनुपात दो अनुपात पाँच है, तो सबसे बड़ी कोण का मान क्या होगा? तो सबसे बड़ी कोण का मान क्या होगा? हम लोग जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का माप क्या होता है, 180 डिग्री होता है। यहाँ पे दिया हुआ है त्रिभुज के तीनों कोणों का अनुपात क्रमशः, अनुपात दिया हुआ रहता है तो हम लोग ये लिख लेते हैं थ्री एक्स, टू एक्स और फाइव एक्स, इतना इतना दिया हुआ है। तो इसको हम लोग ऐड कर लेंगे, three x plus two x plus five x. इस तरह के अगर क्वेश्चन दे रहा है, पूछ रहा है अनुपात और बड़ी कोण का मान, तो हम लोग क्या करते हैं, ये जो दो जो दिया हुआ है अनुपात उसको हम लोग उसमें x लगा लेते हैं और इसको 180 के बराबर कर देते हैं ऐड। अब इसको ऐड करेंगे तो कितना आएगा, तीन दो पाँच पाँच दस एक्स बराबर एक सौ अस्सी। ये जीरो से ये जीरो कटेगा तो x का वैल्यू कितना आ गया, अठारह डिग्री, अठारह। अब हम लोग निकालना है कि सबसे बड़ी कोण क्या होगा, तो ये रेशियो में सबसे बड़ा कौन नंबर है, सबसे बड़ा नंबर क्या है, फाइव एक्स।
फाइव एक्स है तो क्या करेंगे, फाइव इंटू एक्स का वैल्यू कितना आ गया, अठ अट्ठारह पच्चे नब्बे। अगर पूछ देता कि त्रिभुज के कोणों का अनुपात क्रमशः पहला का पहला का कोण का मान कितना होगा, अगर पहला का निकालना होगा तो थ्री एक्स यानी थ्री इंटू एटीन, अठारह तिया चौवन डिग्री। अगर इसका निकालना हो तो निकालेंगे टू गुना अठारह, अठारह दूना छत्तीस डिग्री। हमको ये और ये इसका ज़रूरत नहीं है, हमको यहाँ पूछा हुआ था कि सबसे बड़ी कोण क्या है, तो सबसे बड़ी कोण आपका 90 डिग्री है, ऑप्शन ए आपका सही होगा। चलिए ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, और बताते हैं अगला। ये रहा आपका question number four. Question number four, इस तरह के क्वेश्चन पहले आते थे लेकिन अब नहीं आते हैं, अब बहुत कम आते हैं। ये JSSC में पूछा हुआ क्वेश्चन है, अब ये इस टाइप के क्वेश्चन नहीं आते हैं, नहीं के बराबर आते हैं, फिर भी कम आते हैं। चलिए देखते हैं। ये आपका दिया हुआ है कि कॉट ए इक्वल टू बारह बटा पाँच है, तो साइन ए का मान ज्ञात कीजिए। अगर कॉट ए का वैल्यू इतना दिया हुआ है तो साइन ए का वैल्यू कितना होगा, रेशियो में लाना है, कितना आएगा। चलिए निकालते हैं हम लोग, देखते हैं सॉल्व करके। कॉट ए इक्वल टू बारह बटा पाँच, ये होता है बी, ये होता है पी, ठीक है। बी का वैल्यू दिया हुआ है बारह, पी का वैल्यू दिया हुआ पाँच। हम लोग को एच का वैल्यू निकालना है। एच का वैल्यू निकालने के लिए हम लोग पाइथागोरस का यूज करते हैं। P square plus B square, H square equal to P का स्क्वायर मतलब पाँच का स्क्वायर पच्चीस प्लस बी का स्क्वायर बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, एच इक्वल टू एक सौ चौवालीस और पच्चीस को ऐड करेंगे तो एक सौ उनहत्तर आएगा, एक सौ उनहत्तर आएगा। एक सौ उनहत्तर का अगर स्क्वायर निकालते हैं और मूल निकालते हैं तो कितना आएगा, तेरह। ये आ गया आपका एच का वैल्यू, एच का वैल्यू आ गया, पी का वैल्यू है, बी का वैल्यू दिया हुआ है। हम लोग को क्या निकालना है, साइन ए। अब साइन ए का कितना क्या होता है ratio, P by H. Sine A equal to P का वैल्यू कितना दिया हुआ है पाँच, बी एच का वैल्यू कितना दिया हुआ है तेरह।
ये साइन ए का वैल्यू पूछ रहा था पाँच बटा तेरह, ये ऑप्शन डी आ गया। अब यहाँ से हम लोग किसी का वैल्यू पूछेगा तो बना सकते हैं, जैसे साइन का वैल्यू इसमें पूछा हुआ था तो हम लोग लिख दिए। अगर इसी में कॉस का वैल्यू पूछता तो क्या करते हैं, तो कॉस ए इक्वल टू क्या होता है formula, B by H. Cos A equal to B का वैल्यू क्या है बारह और एच का वैल्यू क्या है, एच का वैल्यू है तेरह। ये आ गया आपका कॉस का। टेन का भी निकाल सकते हैं, पी बाई बी होता है, पी का वैल्यू पाँच है और बी का वैल्यू बारह है, ये आ गया आपका टेन ए का। इसी तरह से हम लोग छः ही छः फंक्शन के निकाल सकते हैं, जैसे साइन का हो गया, कॉस का निकाल लिए, टेन का निकाल लिए, कॉट का दिया हुआ है, दिया हुआ है कॉट का, सेक का निकालना हो और कोसेक का भी निकालना हो तो हम लोग सभी का निकालेंगे। हमें यहाँ पे ज़रूरत है केवल किसका, साइन ए का। ये आपका एक्स्ट्रा नॉलेज हो गया, हमको यहीं तक बनाना था इस क्वेश्चन को। साइन ए का वैल्यू पूछ रहा था, साइन ए का वैल्यू पाँच बटा तेरह है, जो कि ऑप्शन डी आपका आंसर सही है।